नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv india. आज हम बात करेंगे ऐसे मुद्दे की जिसका इंतजार एक किसान से लेकर हर एक आम आदमी को बेसब्री के साथ रहता है। जी हां, हम बात कर रहे हैं मानसून की। जहां एक ओर बारिश होते ही मौसम सुहाना हो जाता है, तो वहीं दूसरी ओर जल भराव लोगों के लिए परेशानी खड़ी कर देता है। खबर है देवरिया जिले से, जहां मूसलाधार बारिश से सड़क और गलियां पानी में डूब रही हैं। इसी गंदे पानी से होकर लोगों को गुजरना पड़ रहा है। चलिए देखते हैं कैसे सड़कें और गलियां नदियों में तब्दील हो जाती हैं। देवरिया में मानसूनी बारिश ने जीवन को अस्त व्यस्त कर दिया है। यहाँ मूसलाधार बारिश से पूरा जनजीवन तो त्रस्त हो ही रहा है, साथ ही किसान और जानवर भी इससे काफी प्रभावित हैं। इन तस्वीरों को देखकर आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह के गांव और शहर में चारों ओर पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। शहर के लोग घर में पानी घुसने से काफी परेशान हैं। आम जरूरतों के लिए लोग कमर तक भरे पानी में डूबकर चलने को मजबूर हैं। स्कूल परिसर के अंदर तक पानी भर चुका है। ऐसे हालातों पर भी प्रशासन कोई सुध नहीं ले रहा है। लोगों का कहना है कि दो दिन हो गए हैं, पर प्रशासन की तरफ से इस संकट से निपटने के लिए ना तो कोई इंतजाम किए गए हैं और ना ही यहां कोई दिखाई पड़ा है। prime tv के लिए देवरिया से संतोष कुमार मिश्रा की रिपोर्ट।